Twins my world के साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें, फिर बेल आइकन को दबाइए।
हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins my world. आज की वीडियो में डिस्कस करूंगी कि किस तरह से बच्चे की मालिश और एक्सरसाइज मैं करती हूं। और एक मेरी सब्सक्राइबर हैं जो यू एस में रहती हैं, जिनका नाम है सोनल कौर जी। उन्होंने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की थी क्योंकि उन्हें बताने वाला कोई भी नहीं था, तो वो जानना चाहती थी कि मैं अपने बच्चों की मालिश कैसे करती हूँ। तो मैं आप उनके थ्रू आप सबको भी बताना चाहती हूँ कि बच्चों की मालिश काफ़ी ईजी होती है, आप आराम से कर सकते हैं। लेकिन मेक श्योर करिए कि गर्मी के दिनों में करना आसान होता है, लेकिन अगर विंटर के सीज़न में आप कर रहे हैं तो उस समय आपका जो रूम का टेम्परेचर हो वो काफ़ी अच्छा हो, प्लीजेंट हो, बहुत ज़्यादा ठंड नहीं हवाएं आनी चाहिए। इसलिए मैंने अपने सारे खिड़की दरवाजे सब कुछ बंद कर लिया था, हीटर ऑन कर लिया था, ताकि जो टेम्परेचर है काफ़ी अच्छा मेंटेन हो सके, बच्चे के लिए काफ़ी अच्छा रहे। क्योंकि पूरे कपड़े उतारने होते हैं तो उस दौरान ये श्योर करिए कि आप बहुत ज़्यादा ठंड कहीं से नहीं आ रही हो। और कभी-कभी तो ऐसा भी होता है, बहुत सारे लोग, इनफैक्ट मैं भी ऐसा करती हूँ कि कभी-कभी पूरे कपड़े उतारे बिना भी हम लोग मालिश कर सकते हैं। सिर्फ नीचे के जो बॉडी पार्ट्स के जो जितने भी कपड़े होते हैं कमर के नीचे, वो उतार के आप बच्चे की पैर की अच्छे से मालिश करिए और बाकी जो है अंदर आप हाथ घुसा के भी आप तेल लगा सकते हैं। तो इसके पहले भी मैं मालिश के ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी, क्योंकि आप कौन सा तेल यूज़ करिएगा, क्या यूज़ करिएगा, अगर डाउट होगा तो वो आप ज़रूर उस वीडियो को देख लीजिए। अभी मैं आपको बस प्रोसेस बता रही हूँ कि आपको करना क्या है, तो आप देखते जाइए कि मैं हेनरी की कैसे मालिश कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने उसके सारे कपड़े उतारे और हाथ में थोड़ा सा ऑयल लेते हुए सर्कुलर मोशन में आपको हाथ घुमाना है बच्चे के पैर में, जो थाई में अच्छे से थोड़ा से हल्का प्रेशर देते हुए, मतलब बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, बच्चे काफ़ी नाजुक होते हैं। थोड़ा सा प्रेशर देते हुए आपको सर्कुलर मोशन में मालिश करनी है, स्पेशली बच्चे के तलवे पे। आप देख रहे होंगे मैं बच्चे के तलवे में काफ़ी अच्छे से मालिश कर रही थी। और बच्चे के तलवे काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, तो उसमें वहाँ तेल लगाना काफ़ी अच्छा माना जाता है। मैंने वीडियो को थोड़ा सा स्पीड उसकी बढ़ाई थी, तो इसलिए आप ये मत सोचिए कि मैं वीडियो बहुत मतलब मैं मालिश बहुत जल्दी जल्दी कर रही हूँ। मालिश का आप अच्छा टाइम दीजिए। अगर आपको टाइम परमिट करता है तो आप पाँच से दस मिनट पंद्रह मिनट कर सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं तो थोड़ा अपने हिसाब से टाइम का ड्यूरेशन कम ज़्यादा कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो नॉर्मली बेबी की जो मसाज है वो पाँच से सात मिनट से मैक्सिमम दस मिनट तक हो जाती हैं और ये सही भी रहता है, इतने टाइम तक मसाज करना चाहिए। और बच्चे को हल्के हाथों से प्यार से मसाज करिए, बहुत ज़्यादा प्रेशर डालने की ज़रूरत नहीं है। और अगर बच्चे आपके बहुत छोटे हैं, नवजात शिशु हैं, तो आपको एक्स्ट्रा care करने की ज़रूरत होती है। तो बच्चे को पलटते वगैरह के टाइम पे भी आपको ध्यान रखना है कि आप बच्चे को कैसे पलट रहे हैं। हल्का सा ऑयल लेते हुए सर्कुलर मोशन में सारे बॉडी पार्ट्स पे घुमाना होता है। और हाँ, मेक श्योर करिए कि आप, जैसे मैंने बच्चे का हाथ जो पीछे किया हुआ है काफ़ी अच्छे से करिए ताकि बच्चा किसी तरह का अनकंफर्टेबल नहीं हो। और हो सके तो आप लोग जो न्यू मॉम है वो जल्दी बच्चे का हाथ पीछे नहीं करे। देखिए मुझे एक साल का एक्सपीरियंस हो गया है, इसलिए मैं थोड़ा सा फ्री हो जाती हूँ, लेकिन जो लोग नए माँ हैं जो, तो वो जल्दी अपने बच्चे के हाथ को ज़्यादा पीछे नहीं करें, क्योंकि उनको पता नहीं चलेगा कि बच्चा कब थोड़ा सा मुड़ने मुड़ने का चांस रहता है। तो आप कोशिश करिए कि बच्चे का हाथ को बहुत अच्छे से रखिए और बहुत ज़्यादा आपको प्रेशर नहीं देना है, इस बात का ध्यान रखिए। देखिए मैंने इसका हाथ अच्छे से रख दिया, जैसे आपको उस तरह से बच्चे का हाथ रखना है ताकि हाथ मुड़े वुड़े नहीं और अच्छे से रहे। आप हल्के हल्के हाथों से बच्चे की मालिश कर सकते हैं। कोशिश करिए कि आप अपने बच्चे को जब मालिश कर रहे हैं उस समय अपना पूरा प्यार उड़ेल के रख दीजिए, क्योंकि होता है ना कि मालिश के दौरान बच्चे की जो पूरे कंप्लीट बॉडी की अच्छे से मसाज होती है, ब्लड का सर्कुलेशन बहुत अच्छा होता है। तो जितने प्यार से आप मसाज करिएगा, अच्छे से करिएगा, बच्चा काफ़ी इंजॉय करता है। और इनफैक्ट पता नहीं कैसे मेरा हेनरी कैमरा कॉन्शियस हो गया है, इसीलिए शायद शांत है, नहीं तो बाकी दिन जो दोनों बच्चों के साथ मैं मालिश करती हूँ बहुत ज़्यादा हेक्टिक होता है, बहुत परेशान करते हैं बच्चे, करने नहीं देते हैं। इसलिए अगर आप छोटे बच्चे हैं तो आप आराम से कर सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे बच्चे बड़े हो जाते हैं वो काफ़ी हाथ पैर चलाने लगते हैं, पलटने लगते हैं, जिससे कि मालिश का जो प्रोसेस है आसानी से नहीं होता। तो आप ड्यूरेशन अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर बच्चे ज़्यादा परेशान कर रहे हैं तो थोड़ा कम भी कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे से हल्के हल्के मसाज आपको करना है सर्कुलर मोशन में लेते हुए। और बच्चे की हथेली पर भी ज़रूर लगाइए, जैसे कि मैं लगा रही हूँ। और आप तलवे पे, हथेली पे स्पेशली आप ऑयल की डॉट्स डाल के आप मसाज करिए, क्योंकि इस समय बच्चे काफ़ी मतलब गर्माहट इससे खींचती है। और देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि बच्चे की जो टो होती है, जो पैर का अंगूठा होता है, उसमें भी आपको हल्का सा प्रेशर देना होता है। ये जो प्रेशर होता है इससे कहा जाता है कि बच्चे की दांत निकलते समय उनको ज़्यादा परेशानी नहीं होती है। इसलिए आप जब भी अपने बच्चे की मालिश करें, आप तलवों पर बहुत अच्छे से मसाज करें और उनका जो बच्चे का टो है, जो पैर का अंगूठा है, उसको हल्का सा प्रेशर ज़रूर दे दें। दिन में दो तीन बार आपको देने से हो जाएगा। तो जब भी आप मसाज करें ये करें। और बेबी boy के लिए कर रहे हैं तो प्राइवेट पार्ट में भी ज़रूर करें, वो मैं नहीं दिखाई हूँ इस वीडियो में, लेकिन आप ज़रूर करें। और हाँ, सोनल जी ने रिक्वेस्ट किया था कि बच्चे की एक्सरसाइज, तो मैं जनरली एक्सरसाइज नहीं करती हूँ, जो बहुत सारे लोग मुझे कंप्लेन भी करते हैं कि एक्सरसाइज करनी चाहिए, बट हाँ उनको दिखाने के लिए मैंने बताया कि इस तरह से कर सकते हैं। मैं कम करती हूँ, बहुत रेयर ही करती हूँ, ज़्यादा नहीं करती। तो बच्चे को आप ट्विस्ट कर सकते हैं थोड़ा सा, लेकिन हाँ मेक श्योर करिए कि आपका बच्चा छोटा है, आपको बहुत हल्के हल्के हाथों से उन्हें ट्विस्ट करना है ताकि उनका किसी तरह का कोई नुकसान नहीं हो, वो अच्छे से रहें। और हल्के हल्के हाथों से आप थोड़ा सा टमी टाइम दे सकते हैं उन्हें, थोड़ा सा रिलैक्स कर सकते हैं। पेट का भी सर्कुलर मोशन करिएगा जिससे कि गैस वगैरह नहीं बनती है। फिर जो आप अपना रेगुलर जो हेयर ऑयल यूज़ करते हैं आप उसको यूज़ करिए, नहीं तो आप सिंपल मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मैं प्रेफर करती हूँ कि बाल में सिंपल मस्टर्ड ऑयल लगाऊं और बच्चे की सर्कुलेशन काफ़ी अच्छी होती है, हेड मसाज ज़रूर करना चाहिए। और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट बात कि जब भी आप मसाज कर रहे हों बच्चे के कान के पीछे आप ज़रूर तेल लगाएं, क्योंकि इसमें जो सरसों तेल होता है वो काफ़ी गर्माहट भरा होता है, जिससे कि बच्चों को सर्दियां नहीं लगती हैं ऐसा माना जाता है। तो आप बच्चे के कान के पीछे, कान के छेद के अंदर मत डालिएगा, या किसी भी नाक में, कान में, ये सब में तेल नहीं डालना चाहिए, डॉक्टर्स भी मना करते हैं। लेकिन हाँ, कान का जो पीछे वाला हिस्सा होता है उसमें आप आराम से कर सकते हैं। और अच्छे से प्यार से आप मसाज करिए, बच्चे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करिए। देखिएगा आपका बच्चा और आप दोनों हैप्पी हो जाइएगा, बहुत अच्छा फील होता है, बच्चा रिलैक्स हो जाता है। कई लोग तो बाथ के टाइम के पहले भी देते हैं, तो लेकिन मैं जनरली प्रेफर नहीं करती हूँ, लेकिन आपकी अपनी चॉइस है, आप बाथ के पहले देना चाहते हैं नहीं देना चाहते हैं, it's up to your call. तो अच्छे से मसाज करिए। तो होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, किसी तरह की त्रुटि हो गई होगी तो प्लीज़ माफ़ कर दीजिएगा। और हाँ, चैनल को सपोर्ट करते रहिए, चैनल अभी नया है तो मैं चाहती हूँ कि मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं, सब्सक्राइबर्स हैं, मेरे चैनल को सपोर्ट करें और जो भी आपकी क्वेरीज़ है वो ज़रूर बताएं, ताकि मुझे भी आपके नीड्स का पता चलेगा कि आपको किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है। मैं डेफिनेटली उसके ऊपर वीडियोज़ ज़रूर बनाऊंगी। Thank you Sonal जी, आपने चैनल पर कमेंट किया, आपकी क्वेरी मैंने समझी। अगर सोनल जी की तरह आपकी भी कोई और क्वेरी हो तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं कोशिश करूँगी उसके ऊपर वीडियो बनाने की। और होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल से जुड़े रहिए। Thank you so much for watching Twins My World.